नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आपके अपने चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, हम कर रहे थे रेशो चैप्टर, और जिसमें आज हम करने वाले हैं पार्ट थ्री। तो रेशो चैप्टर को कंटिन्यू आगे करते हुए हम कुछ नए सवालों की आज चर्चा करेंगे। आई होप आपने पिछले वीडियोस देख ली होंगी। अगर कोई बच्चा न्यू चैनल चैनल पे न्यू है तो भाई एक बार जाके अपनी पुरानी वीडियोस देख लें, ताकि यहाँ से आपको समझ में आना शुरू हो जाए। तो आज हम कुछ नए सवालों के साथ आपके सामने आए हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं भाई, क्या कुछ है आज के पिटारे में। तो आज भाई अनुपात रेशियो में जो है पार्ट थर्ड आज हम करने वाले हैं, और डे की बात करें तो आज डे है उन्नीस। चलिए तो शुरू करते हैं आज का पहला सवाल। तो भाई सभी बच्चे कॉपी पेन लेके बिल्कुल तैयार, और चलिए पढ़ें जरा आज का पहला सवाल। एक व्यक्ति की आयु उसके पुत्र की आयु का पाँच गुना है। ठीक है जी, लिख लेते हैं इस बात को। यह है आदमी और ये है उसका बच्चा। इसकी एज जो है वो पाँच गुना है <clears throat> यानी कि अगर हमने सन को एक माना तो आदमी की एज पाँच हो जाएगी। फिर क्या कहा गया, पाँच वर्ष पहले उनकी जो आयु थी पुत्र के, यहाँ पे मिसिंग है दस, कह रहा है कि पाँच वर्ष पहले उसके पुत्र की आयु दस गुना थी, यानी कि वो अपने पुत्र का दस गुना था। अगर हम ये कहें कि भाई सन जो है एक है तो इसके पिता की जो एज रही होगी वो दस रही होगी, रेशो की भाषा में आप कह सकते हैं। तो हमने ये बात कह दी। अब इन्होंने कहा कि यहाँ से यहाँ पे जो फ़र्क आया वो कितने वर्षों का है, पाँच वर्षों का, यानी कि हम पाँच साल पीछे गए हैं। तो मैं इनके नीचे लिखूंगा माइनस पाँच माइनस पाँच, क्योंकि आपने दोनों को पाँच पाँच साल बैक डेट में लिखा है। अब हमने क्या किया, इसको सोल्व करना शुरू किया। सोल्व करने का तरीका समझना। अगर कभी ऐसा हो जाए कि ये दोनों नेगेटिव हैं या दोनों पॉजिटिव हैं तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम नॉर्मली सोल्व कैसे करेंगे, दस की मल्टीप्लाई पाँच से पचास, एक की मल्टीप्लाई पाँच से पाँच, इन दोनों का डिफरेंस क्या आ रहा है फोर्टी फाइव, वो हम यहाँ पे लिख देंगे फोर्टी फाइव। ऐसे ही हमने <clears throat> इसको सोल्व किया, ये पाँच और ये दस, गैप कितने का आ गया पाँच का। पाँच की वैल्यू कितने के बराबर है, पाँच की वैल्यू कितने के बराबर है पैंतालीस के। एक की वैल्यू कितने के बराबर, तो आप कह सकते हो नौ के बराबर। तो भाई इस आदमी की वैल्यू कितनी रहेगी, पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे पैंतालीस। भाई यही तो आपसे पूछा गया था कि भाई व्यक्ति की वर्तमान आयु क्या होगी। हालांकि आपको पता है आपका आंसर भाई यहाँ आ चुका था। आपसे पाँच की वैल्यू पता लगानी थी, पाँच की वैल्यू कितने के बराबर है, तो फोर्टी फाइव के। तो बस इतने से ही आपका आंसर आ चुका था। इतनी बात समझ में आती है। ऑप्शन नंबर <clears throat> बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। हाँ जी प्यारे बच्चों, क्लियर है इतनी बातें? डन है, कोई परेशानी नहीं। चलो फिर अगले सवाल पे क्या कहा गया, दस वर्ष पूर्व एक व्यक्ति और उसके पुत्र की आयु का अनुपात तीन रेशो एक है। जैसे कि आज की बात कर रहा हूँ, आज से दस साल पीछे जाना है मेरे को, यानी कि अगर मान लीजिए एक तरफ ये आदमी है, एक तरफ उसका ही बच्चा है, तो और मैं यहाँ पे हूँ आज के दिन, आज से अगर मैं दस साल पीछे जा रहा हूँ तब रेशो क्या थी, तीन रेशो एक, ठीक है जी। और अगर मैं यहाँ से, इसने कहा आज से दस साल बाद, यानी कि दस साल आगे चला जाऊँ तो रेशो क्या होगी, तो आप कहेंगे पाँच रेशो तीन। व्यक्ति और उसके पुत्र की वर्तमान आयु क्या होगी, ठीक है। आपने ये वाली बात पता लगानी है आज वाले। अब यहाँ से इस रेशो में और इस वाले रेशो में कितने वर्ष का अंतर है, तो आप कहेंगे सर ये बीस वर्ष का अंतर है, तो ये हमने लिख दिया। इससे इसकी मल्टीप्लाई, इससे इसकी मल्टीप्लाई, बीस गुना पाँच सौ और बीस गुना तीन साठ, गैप कितने का आया, चालीस का। फिर ऐसे ही इसकी मल्टीप्लाई, तीन की मल्टीप्लाई तीन से यानी कि नौ, पाँच की मल्टीप्लाई एक से यानी कि पाँच, तो गैप कितने का हुआ, चार का। चार कितने के बराबर है, तो आप कहेंगे चार चालीस के बराबर है, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस। तो यहाँ से अगर मैं आपसे कहूँ कि बताओ जरा इस तीन की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे अगर एक की वैल्यू दस है तो तीन की वैल्यू तीस, और इस एक की वैल्यू क्या हो जाएगी, दस, इस एक की वैल्यू हो जाएगी दस। ओके, अच्छा ये तो भाई हमने जो एज बताई है वो आज से दस साल पहले है, तो भाई आज के दिन पे ये कितने का रहा होगा, तो ये वाला आदमी रहा होगा चालीस का और इसका बच्चा कितने का रहा होगा, तो ये रहा होगा बीस का। यही आपका आंसर है, यानी कि चालीस साल और बीस साल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है प्यारे बच्चों, कोई डाउट नहीं इसमें, बहुत ही आसान से क्वेश्चन है, आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, बस आप ये अंत तक अपना देखते रहना ये वीडियो। <clears throat> चलिए अगला सवाल देखते हैं। सोनाली और मोनाली की वर्तमान एज जो है वो पाँच रेशो तीन है। यह है सोनाली और ये है मोनाली, ठीक है जी। इनकी जो एज की रेशो है वो है पाँच रेशो तीन। पाँच साल बाद इनकी एज की रेशो, पाँच साल बाद ये रेशो हो जाएगी, मतलब आज ये रेशो है, बाद में ये रेशो हो जाएगी, और इन दोनों में बदलाव कितने वर्षों में आया तो पाँच वर्षों में, तो ये हमने लिख दिया दोनों के नीचे पाँच। अब अगेन वही तरीका आपने मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है, दस की पाँच से पचास, सात की पाँच से पैंतीस, गैप कितने का आया तो पंद्रह वर्षों का। ऐसी हमने इनकी मल्टीप्लाई की, तो सात की पाँच से की पैंतीस, तीन की दस से करी तीस, गैप कितने का आया, पाँच का। पाँच कितने के बराबर है, तो आप कहेंगे पंद्रह के, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन। आपसे एज किसकी पूछी जा रही है, तो मोनाली की एज पूछी जा रही है, तो आपने मोनाली यानी कि तीन की वैल्यू पता लगानी है। तो भाई तीन की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो आप कहेंगे नौ वर्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बस आराम से भाई करते जाएं और भाई एक बार यहाँ पे सिलेबस करें, एक बार अपनी प्रैक्टिस करें, बस काफ़ी है। अगर आपने दो तीन बार ये तमीज़ से पढ़ लिया तो फिर समझ ले कि भाई कोई ऐसी परेशानी नहीं है कि ये सवाल आपको ना आए या फिर समझ में ना आए या एग्ज़ाम में कोई दिक्कत आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। कुछ आवश्यक चीज़ें होती हैं किसी भी चीज़ को भाई प्राप्त करने के लिए, यानी कि तो आपने अगर ये सवाल सीखने हैं तो ऑब्वियस सी बात है एक दो बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके बाद भाई ये कहीं ना कहीं आपके दिमाग में बस जाएंगे। और यही भाई तरीका है, कोई और शॉर्ट ट्रिक नहीं है, कोई और शॉर्टकट मेथड भी नहीं है। चलिए सवाल नंबर चार देखना क्या कहा गया। तो इसने कहा कि चार साल पहले ए और बी की आयु का अनुपात दो तीन है और चार साल बाद वो पाँच सात हो जाएगा, तो उनकी वर्तमान एज क्या रही होगी। एग्जैक्टली थोड़ी देर पहले भी हमने ये चर्चा की थी इस टाइप के सवाल के। तो इसने कहा अगर मान लीजिए हम आज यहाँ हैं, आज से चार साल पीछे की बात कही जा रही है ए और बी की, तो चार साल पहले क्या रेशो बता रहा था ये दो तीन, और आज से चार साल बाद क्या बता रहा है, तो चार साल बाद इसने क्या कहा था पाँच और सात। ठीक है, हाँ जी ये बात समझ में आ गई। अच्छा इन दोनों में कितने साल का डिफरेंस है, तो आप कहेंगे भाई आठ आठ साल का डिफरेंस है, तो मैंने दोनों तरफ लिख दिया। अब भाई ज़रा सोल्व करके ही बताएं इनकी वैल्यू क्या होगी। तो आठ के हमने पाँच से करी, या फिर मैंने आपको एक तरीका और बताया कि अगर मान लीजिए, मैं इसको थोड़ा सा आराम से समझाता हूँ, समझना आप ज़रा। अगर मान लीजिए भाई आप इनका डिफरेंस निकालना चाहते हो तो मल्टीप्लाई ना करें, अगर ये दोनों वैल्यू सेम है आठ और आठ है, तो इनका गैप कितना आ रहा है दो, दो की सीधा आठ से मल्टीप्लाई कर दो, ये भाई इन दोनों के बीच का अंतर आएगा, तो आपने वो क्रॉस करने की नीड नहीं है। ठीक है, इन रियलिटी आपने क्रॉस करके ऐसे फाइंड कर लिया तो दोनों का आंसर सेम ही आना है। अब हमने क्या किया, इनको सिंप्लीफाई किया, यहाँ तो मुझे करना होगा सात दूनी चौदह, पाँच तीन पंद्रह, गैप कितने का एक, एक कितने के बराबर है सोलह के, तो एक की वैल्यू कितने के बराबर आ गई सोलह के। अब मान लीजिए मैं इसकी वैल्यू पूछता हूँ, इस दो की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे भाई ये बत्तीस साल है, और इस तीन की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहेंगे अड़तालीस साल। ठीक है जी, लेकिन ये आज से चार साल पुरानी एज है, तो भाई आज के दिन ये वाला बंदा कितने का रहा होगा, तो छत्तीस का, और ये वाला बंदा कितने का रहा होगा बावन का। तो देखना कोई छत्तीस और बावन है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> हाँ जी प्यारे बच्चों, समझ रहे हो इतनी बातें, बस चलते जाओ और रुकना नहीं है तुम्हें। क्वेश्चन नंबर पाँच पे आ जाइए, क्या कहा गया।
पिता और पुत्र की आयु का अनुपात आपको दे रखा है, उनकी आयु का गुणनफल दे रखा है, छः वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात आपने पता लगाना है, यानी कि छः वर्षों बाद उनकी एज में क्या रेशो बनेगी। तो भाई एक तरफ मान लीजिए फादर है, एक तरफ भाई उनके पुत्र हैं, इनकी रेशो है सेवन रेशो थ्री है, यानी कि सवाल में एक ही रेशो है, यानी कि आपने यहाँ पे वो वाला पहला वाला मेथड तो लगाना नहीं, वो लग भी नहीं सकता। तो क्या करेंगे, मैंने कहा कि भाई इसकी एज को मैं सेवन एक्स मान लेता हूँ, इसकी एज को तीन एक्स मान लेता हूँ, इनकी मल्टीप्लाई कितने के बराबर है, तो आप कहेंगे सात सौ छप्पन के बराबर है। तो अगर मैं ये सोल्व करता हूँ तो सात या इक्कीस एक्स स्क्वायर कितने के बराबर है, सात सौ छप्पन। कट करता हूँ इक्कीस के टेबल से तो इक्कीस तिया तिरसठ, उसके बाद इक्कीस गुणा छः एक सौ छब्बीस। तो अगर हम x की वैल्यू निकालते हैं तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो x की वैल्यू आ जाएगी आपके यहाँ पे छः, x की वैल्यू छः आ गई। अगर हम इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर देते हैं तो ये आ गया बयालीस, और अगर मैं यहाँ कर देता हूँ तो ये आ जाएगा, तो ये आ जाएगा अठारह, ठीक है। अब उसके बाद अगर हम बात देखें कि भाई ये बयालीस है और ये अठारह है, छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद ये कितने का हो जाएगा, तो ये अड़तालीस का, और छः वर्ष बाद ये कितने का हो जाएगा, चौबीस का। अगर मैं रेशो निकालता हूँ तो क्या रेशो आ रही है, तो आप कह सकते हैं टू रेशो वन। ये भाई आपका आंसर। क्लियर है बात? एक मिनट भाई मैं फ़ोन साइलेंट कर दूँ। ठीक है भाई, इतनी बात समझ में आ गई होगी। ओके, कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक किसी को? ओके जी, चले आगे फिर। ठीक, क्वेश्चन नंबर छः की बात करते हैं। छः में क्या कहा गया समझना। तो इसने कहा कि एक व्यक्ति और उसके पुत्र की आयु का योग सौ वर्ष है। भाई एक आदमी और उसके बच्चे का जो योग है वो है सौ वर्ष। पाँच साल पहले इनका अनुपात दो रेशो एक था, पाँच साल पहले। तो हमने एक बात देखी, अगर मैं पाँच साल पहले जाता हूँ, पाँच साल पहले, तो जानते हो इन दोनों का योग कितना रहा होगा? तो आप मुझे बता सकते हो क्या मैं नब्बे सही लिख रहा हूँ? बोलो। क्योंकि पाँच साल पीछे जाऊंगा तो दोनों की एज पाँच पाँच साल कम होगी, यानी कि दस साल की कमी आएगी, नब्बे आप यहाँ पे लिख सकते हो। और इसने कहा था पाँच साल पहले इनकी जो रेशो होगी वो टू रेशो वन है। अगर मैं नब्बे को टू रेशो वन में बांटता हूँ तो बता सकते हो क्या क्या वैल्यू आएगी? तो आप कहेंगे ये साठ साल का होगा और ये तीस साल का। ठीक है जी। तो ये भाई हमने पाँच साल पहले की एज पता लगा ली। दस वर्ष बाद, ये याद रखना ये कौन सी एज I है, पाँच साल पहले वाली एज है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि आज ये कितने के हो जाएंगे तो आप कहेंगे कि ये पैंसठ का होगा और ये पैंतीस का होगा। लेकिन आपने दस साल बाद की एज पता लगानी है तो दस साल बाद क्या होगा, दस साल बाद, ये पिचहत्तर का और ये पैंतालीस का रेशो पता लगाना। तो पाँच से हमने कट किया तो पाँच से या फिर आप सीधा पंद्रह से कट कर सकते हो। हमने इसको पंद्रह से कट कर दिया, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी कि पाँच रेशो तीन आपका सही जवाब आ जाएगा। क्लियर है भाई बच्चों? क्लियर? कोई डाउट नहीं? चलो फिर क्वेश्चन नंबर सात देखते जाओ, बताते जाना भाई क्या होगा। एक लड़की है हर्षा, एक का नाम है रितु। हर्षा की एज है चालीस साल, रितु की एज है साठ साल। ठीक है भाई, चालीस और साठ। अब क्या कहा गया, इन्होंने ये कहा कितने वर्ष पहले उनकी एज की रेशो तीन पाँच है, कितने वर्ष पहले। तो हमने इसे बाई ऑप्शन से करना ज़्यादा समझा। मैंने पहला ऑप्शन पिक किया दस साल, मैं दस साल पीछे जा रहा हूँ। दस साल अगर मैं पीछे जाता हूँ तो इसकी एज ये हो जाएगी, इसकी एज ये हो जाएगी। अगर मैं इनकी रेशो निकालूँ तो जीरो से जीरो कट के क्या आ जाएगा, तीन रेशो पाँच। क्या इसने यही कहा था कि तीन पाँच होना चाहिए? बस बात ख़त्म भाई, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट है। अगर आप दस साल पीछे जा रहे हो तो इनकी एज की रेशो क्या बन जाएगी, तीन रेशो पाँच, और ये आपका सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है भाई? पक्का? कोई डाउट नहीं, कोई दुविधा नहीं, बस ऐसे ही समझते जाना, कोई परेशानी नहीं होगी। चलो जी, अब बात आती है कुछ पैसों की, सिक्कों की। अब इसमें क्या कहा गया, एक बॉक्स है जिसमें एक सौ अस्सी रुपये हैं, ठीक है जी। एक सौ अस्सी रुपये की मैंने आपको एक पोटली दे दी, ये लो एक सौ अस्सी रुपये, पर उसके अंदर तीन प्रकार के सिक्के रखे मैंने, <clears throat> एक रुपये, पचास पैसे और पच्चीस पैसे, तीन प्रकार के सिक्के रख दिए। सिक्कों की संख्या मैंने आपको बता दी कि इस अनुपात में कि एक रुपये वाले इतने हैं, पचास पैसे इतने हैं, तो मैंने ये पहले बता दिया। आपको बस ये पता लगाना है पचास पैसों की कितनी संख्या उसमें रही होगी, ठीक है। आपको एक बात बताऊं, उससे पहले समझने से पहले एक नॉर्मल सी चीज़ बताना। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आपकी जेब में दो रुपये का कॉइन है और ऐसे ऐसे आपके पास दस कॉइन्स हैं, तो आपके पास टोटल कितने रुपए मौजूद होंगे? तो आप कहेंगे सर बीस रुपये होंगे। जो दो रुपये का सिक्का है इसको हम बोलते हैं फेस वैल्यू, इसको हम बोलते हैं coin ratio, C R coin ratio की इस कॉइन की संख्या कितनी है। एक्चुअल में रेशो भी दे दें तब भी काम चल जाता है। और मल्टीप्लाई करिए आपने दो की दस से, तभी तो ये बीस आया, यानी कि इन दोनों की जो मल्टीप्लिकेशन है वो इसके बराबर रहेगी। ये आपने बात याद रखनी है, ठीक है। बस आपने वही चीज़ ओरली बताई है, मैंने वो भाई लिख के बता दी कि इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन ही आएगी। तो आपने बस ये फॉर्मूला याद रखना है कि इन दोनों की मल्टीप्लाई इसके बराबर होती है, ठीक है जी।
तो चलिए अब सवाल देखते हैं भाई, सवाल में क्या कहा गया। सबसे पहले फेस वैल्यू, किस प्रकार के सिक्के मेरे पास मौजूद हैं। तो एक रुपये का सिक्का है, मैं उसको सौ सौ पैसे लिख रहा हूँ, एक पचास पैसे का और एक पच्चीस पैसे का। अगर मैं इसे कट भी कर दूँ तो भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि हमें तो रेशो से ही काम चलाना है। उसके बाद कोइन रेशो, कितने हैं कोइन रेशो वो देखो, तो दो है, तीन है, चार है। अब हम इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा वैल्यू रेशो। तो मल्टीप्लाई है चार दूनी आठ, इनकी गुणा करते हैं भाई, ठीक है, छः और ये चार। ये वैल्यू रेशो, वैल्यू रेशो का मतलब है कि रुपए की कितनी वैल्यू है, यानी कि रुपए की लाइन है। ये जो रेशो है वो शो कर रहा है ना कि आपके पास कितना अमाउंट है। और ये टोटल अमाउंट वैसे कितने के बराबर हो रहा है, आठ छः चौदह और चार अठारह, अठारह यूनिट। और जानते हो कितने रुपए के बराबर है, तो आप कह सकते हो एक सौ अस्सी रुपये के बराबर है। कट करूं तो एक यूनिट की जो वैल्यू आएगी वो कितने के बराबर आएगी, तो वो आएगी दस रुपये के। एक यूनिट की वैल्यू दस रुपये। आपसे पचास पैसे की वो बात कर रहा तो मैं सिर्फ छः की वैल्यू निकाल रहा हूँ, तो छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी, साठ रुपये। ये ध्यान रखना, ये साठ रुपये हैं। आपने क्या पता लगाना है, सिक्कों की संख्या, सिक्के कितने रहे होंगे। पचास पैसे के भाई आपकी जेब में साठ रुपये रखे हुए हैं, बताना सिक्के कितने होंगे। आपको एक बात पता है, पचास पैसे के अगर आप दो कॉइन लेंगे तब जाके वो एक रुपये बनेगा, यानी कि सिक्के डबल चाहिए मुझे तब जाके एक रुपया बनता है। तो साठ रुपये अगर मुझे चाहिए तो सिक्के कितने आवश्यकता पड़ेगी मुझे, तो आप कह सकते हैं भाई एक सौ बीस कॉइन्स की आवश्यकता पड़ेगी। क्लियर है दोस्तों? पक्का? उम्मीद है ये सवाल समझ में आ गया होगा। इसमें आपने एक ही इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, क्या कि जो फेस वैल्यू है और कॉइन रेशो, इनकी मल्टीप्लाई जो है वो वैल्यू रेशो के बराबर आएगी। ठीक है, और कुछ इसमें ऐसी नई बात नहीं है, अपने बस इतना सा ख्याल रखना है। एक और ऐसा ही सवाल है जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, वह है क्वेश्चन नंबर नाइन। ये आप मुझे बताएंगे खुद से करके, मैं कर रहा हूँ और आपने खुद से ट्राई करना है, कोई गड़बड़ होती है तो आपने मैच करना है। तो दो सौ पच्चीस रुपये मेरी जेब में है टोटल। सिक्कों की अगर हम बात करें किस प्रकार के सिक्के हैं, यानी कि फेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो एक रुपये का सिक्का है, यानी कि सौ पैसे, एक पचास पैसे और एक पच्चीस पैसे। ये भाई हमने तीन प्रकार के सिक्के हैं वो लिख दिए। अगर मैं इन्हें कट करता हूँ तो क्या आएगा, चार दो एक। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कोइन रेशो की, कोइन रेशो क्या होगा, आठ पाँच तीन, ये भी हमने लिख लिया।
अगर हम इसकी मल्टीप्लाई करते हैं यानी कि वैल्यू रेशो, तो वो क्या आएगी, मल्टीप्लाई कर दो, आठ चौक बत्तीस, पाँच दूनी दस, तीन एकम तीन, तो बत्तीस दस तीन, ये उनके रुपए की लाइन आ गई। समझ पा रहे हो? टोटल कितने के बराबर है ये, 225। अगर मैं इन सभी का टोटल कर देता हूँ तो टोटल देख रहा हूँ 45 आ रहा है, और वो 45 कितने के बराबर है, 225 के। तो एक की वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगी, कट कर दूँ तो कितने के बराबर है ये, 5 के बराबर। तो आप ज़रा ये पता लगाओ कि एक रुपये की सिक्कों की संख्या कितनी है। भाई एक रुपये वाली वैल्यू ये है, तो 32 की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो आप कहेंगे भाई 160 रुपये। ये रुपए आ गए मेरी जेब में, 160 रुपये हैं और वो एक रुपये के सिक्के हैं। तो आप ये भी तो कह सकते हो ना भाई कॉइन्स भी 160 ही होंगे, यानी कि 160 कॉइन्स होंगे, क्योंकि अगर सारे सिक्के एक रुपये के ही हैं तो भाई नंबर ऑफ कॉइन्स भी क्या कहलाएंगे आपके, 160 ही कहलाएंगे। ये भाई आपका आंसर। सवाल नंबर 10 देखना। सवाल नंबर 10 में क्या कहा गया, एक व्यक्ति के पास 640 रुपये, पहली इंफॉर्मेशन उसकी जेब में टोटल इतने हैं, एक रुपये का, पाँच रुपये का और दस रुपये के नोट है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास तीन प्रकार की फेस वैल्यू है, एक रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये। फिर क्या कहा, सभी प्रकार के नोट समान संख्या में है, यानी कि जो कोइन रेशो है जिसको हम सी आर बोल रहे थे वो बराबर है। तो आप कह सकते हो बराबर होने का मतलब वन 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 रहा होगा। ये भी आप सवाल शुरू कर सकते हो मेरे साथ साथ, बताना आप जरा क्या हुआ। सबसे पहले फेस वैल्यू लिखी मैंने, बिल्कुल आराम से करना है आपने, एक रुपये का है, पाँच रुपये का है और दस रुपये का है। उसके बाद अगर हम बात करें कोइन रेशो, सारे नोट बराबर हैं इसलिए मैंने वन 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 लिख दिया। इनकी अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं कि आपकी जो रेशो आएगी वो एक, पाँच और दस, ये आपकी रेशो आ जाएगी। ठीक है जी। अच्छा, इन सभी का टोटल बैठ रहा है सोलह और वो कितने के बराबर है, छः सौ चालीस रुपये के बराबर है। तो एक की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो एक की वैल्यू आ जाएगी चालीस रुपये। हमें पता लगाना है टोटल कितने नोट हैं, तो मैं पहले इस वन की वैल्यू पता लगा लेता हूँ। सॉरी, इस वन की वैल्यू पता लगाता हूँ तो मैंने आपने देखा कि चालीस रुपये मेरी जेब में है। अच्छा, ये कितने रुपए का नोट था, एक रुपये का, और इसकी संख्या मुझे कितनी मिली है, चालीस नोट। चालीस रुपये आपकी जेब में है ये वाले, और एक रुपये का ही नोट है, तो सिंपल सी बात है चालीस नोट हुए। अब सभी नोटों की संख्या बराबर है, तो ये भी चालीस, ये भी चालीस, तो तीनों की संख्या चालीस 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 थी, तो आप कह सकते हैं टोटल आपकी जेब में 120 नोट मौजूद होंगे। ठीक है जी, क्या ये बात समझ में आ रही है? क्लियर है? चल सकते हैं आगे। अब बस तुम इजाज़त दो तो मैं आगे चलूँ।
अब ये वाला सवाल क्या आपको लग रहा है एग्जैक्टली वही सवाल फिर से आ गया है रूप बदल के, डेटा चेंज है बस इसमें। क्या मैं <clears throat> आपको ये होमवर्क में दे दूं? हाँ जी बोलो हाँ, ओके। तो मैंने आपको होमवर्क में दिया, अब तुम मुझसे कहो और मैं होमवर्क ना दूं। होमवर्क में भाई आपको कुछ सवाल मैं देता रहूँगा ताकि आपको लगे कि हाँ एक आधा सवाल हमें भी करना है खुद से। चलिए इसमें अगर हम बात करें तो भाई क्या कुछ है समझना ज़रा। तो क्वेश्चन नंबर अगर हम बारह की बात करते हैं तो क्या कहा गया, एक बैग में दो सौ अस्सी सिक्के हैं। ओके, इस बार आपको कोइंस बताए गए हैं। एक रुपये का सिक्का है, पचास पैसे का, पच्चीस पैसे का, तीन प्रकार के सिक्के हैं जिनको हम फेस वैल्यू बोलते हैं। इन सब का जो मान है वो क्या है, आठ चार तीन। तो बताओ पचास पैसे के कितने सिक्के मेरे पास होंगे। ओके, अब मेरे पास कॉइन इस बार गिवन है। पहले तो फेस वैल्यू मैं लिख ही डालता हूँ, कितने का है, एक रुपये का सिक्का है, पचास पैसे का सिक्का है और पच्चीस पैसे का सिक्का है। ठीक है जी, ये हमने लिख दिया। क्या आप इसे कट कर सकते हो? हाँ जी सर बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये लो। अब आपको इसने क्या बताया, उनका मान, मान का मतलब है वैल्यू बता दी। इस बार कोइन नहीं बताया आपको, सी आर की वैल्यू नहीं बता रखी, इस बार ये गायब है। हाँ, लेकिन मुझे उसने वैल्यू रेशो बता दी कि वैल्यू रेशो क्या है, तो वो है आठ चार और तीन। आठ चार तीन ये उनकी क्या है, वैल्यू रेशो है। अगर मुझे निकालना हो कोइन रेशो तो क्या आप मुझे बता सकते हो भाई कोइन रेशो क्या होगा? आपको एक फॉर्मूला तो मैंने लिखवाया ही था अभी थोड़ी देर पहले कि अगर मैं इनकी मल्टीप्लाई करूं तो ये वैल्यू रेशो आती है। अब मुझे सी आर निकालना है तो सी आर कैसे निकालोगे, ये इसके डिवाइड में चला जाएगा। यानी कि अगर मैं आठ को चार से डिवाइड करूं तो ये रेशो आएगी टू, चार को इससे डिवाइड करूं तो ये रेशो आएगी टू, और तीन को इससे डिवाइड करूं तो तीन। यानी कि आप कह सकते हो टू, टू और थ्री, ये आपकी कोइन रेशो आ गई। अच्छा, हमें ये निकालने की आवश्यकता क्यों पड़ी भाई, उन्होंने हमें कोइंस ही बता रखे हैं। अब कोइंस बता रखे हैं तो हमें नंबर ऑफ कोइंस देखने पड़ेंगे कि वो कितनी रेशो के बराबर है। इनका टोटल दो, दो, चार और तीन सात, सात की वैल्यू कितने के बराबर है, तो आप कह सकते हैं दो सौ अस्सी कॉइन्स के। तो एक की वैल्यू कितने के बराबर है, तो आप कहेंगे सर चालीस कॉइन्स के बराबर है। अच्छा, इसने पूछा पचास पैसे वाले, पचास पैसे वाले ये हैं, तो दो की वैल्यू कितने कॉइन्स के बराबर, तो अस्सी कॉइन्स के। यानी कि आप कह सकते हो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? यानी कि जो अस्सी सिक्के हैं भाई ये आपका सही जवाब हो जाएगा। कोई डाउट नहीं, कोई परेशानी नहीं।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। तेरह में क्या कहा गया, एक स्कूल में लड़के और लड़कियों का अनुपात चार तीन है, यानी कि बॉयज़ और गर्ल्स इनकी जो रेशो है वो है चार रेशो तीन। ठीक है जी, लिख दिया हमने। फिर क्या कहा, लड़कियों और अध्यापकों का अनुपात, यानी कि टीचर्स भी शामिल हैं, और गर्ल्स और टीचर की रेशो है आठ रेशो एक। ठीक है, तो छात्रों व अध्यापकों का अनुपात ज्ञात करें। भाई देखें, आपको पता है रेशो निकालने के लिए तीन से फिल होगा, ये आठ से। अब मैं इनकी मल्टीप्लाई करूंगा, यानी कि ऐसे आठ चौक बत्तीस, आठ तिया चौबीस और तीन गुणा एक तीन, यानी कि ये इनकी रेशो आ गई। इन्होंने पूछा था कि स्टूडेंट और टीचर्स की रेशो पता लगाओ। भाई कितने स्टूडेंट है देखना, टोटल आप देख पा रहे हो छप्पन स्टूडेंट हैं और टीचर कितने हैं, तीन, तो आप कह सकते हो छप्पन रेशो तीन, ये भाई आपका आंसर आएगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। हाँ जी बच्चों, पक्का। चलते हैं आगे। हाँ, ये सवाल कौन करेगा बताओ, कौन करेगा? तो मैं ही कराता हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या कहा गया, पाँच सौ चार छात्रों में से लड़कों और लड़कियों का अनुपात है तेरह रेशो ग्यारह। तो इसने कहा कि बॉयज़ और गर्ल्स की जो रेशो है वो क्या है, तेरह रेशो ग्यारह। टोटल ये पाँच सौ चार बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं। तीन लड़कियां और आ जाएं तो बताना नया अनुपात क्या होगा। ओके, मैंने काम किया कि मैं क्यों ना मैं इनको डिवाइड कर लूँ, पता लगाऊं कि कितने बॉयज़ हैं कितनी गर्ल्स हैं। कैसे पता लगाएंगे सर? इनका टोटल कितना है चौबीस, चौबीस से आप इसे डिवाइड करोगे कितने पे जाएगा, चौबीस दूनी अड़तालीस और चौबीस गुणा एक चौबीस, इक्कीस पे कट किया। इक्कीस की मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे। अगर मैं इक्कीस की मल्टीप्लाई इससे करता हूँ तो इक्कीस गुणा तेरह क्या होगा, तो इक्कीस की पहले मैंने दस से करी तो दो सौ दस, फिर तीन से करी तिरसठ, तो दो सौ दस और तिरसठ टू सेवेंटी थ्री। फिर हमने इक्कीस की हमने ग्यारह से करी, तो इक्कीस की हमने एक से दस से करी तो दो सौ दस, फिर एक से करी तो आ गया इक्कीस, तो ये हो गए दो सौ इकतीस। तो इतने बॉयज़ थे, इतनी गर्ल्स थी। बाद में तीन लड़कियां और आ गई, तो अब जो संख्या है वो हो गई है दो सौ चौंतीस और ये हो चुके हैं दो सौ तिहत्तर। अब मैं अगर इनको देखूं तो भाई कितने पे कट हो रहे हैं, अगर हम देखें तो वैसे तो ये चार तीन सात तीन के पहाड़ी से मैं फ़िलहाल कट कर रहा हूँ इसे।
अब ये किसकी टेबल में आते हैं? अब ये तेरह की टेबल में आते हैं, तेरह सत्ते इक्यानवे और तेरह छः अठहत्तर, यानी कि seven ratio six, option number A आपका करेक्ट होगा। ठीक है भाई, ध्यान रखना एग्जाम में रेशो आगे पीछे है तो सेवन रेशो सिक्स आपका आंसर होगा। क्या ये बात समझ में आ गई? ऐसा क्या होगा भाई, उसने पहले किसका नाम लिया था? लड़के और लड़कियों का बाद में, तो पहले हम लड़कों को ही उनकी वैल्यूज़ को आगे रखेंगे और बाद में लड़कियों की जो वैल्यू होगी वो। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, अक्सर इसमें गलतियां हो जाती हैं। एक पार्टी में महिलाओं और पुरुषों का अनुपात तीन दो था, यानी कि लेडीज़ और जेंट्स की रेशो कितनी थी? तीन और दो। यदि बीस पुरुष और आ जाते हैं तो अनुपात दो तीन हो जाता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ कि बीस जेंट्स और आ गए, यानी कि जेंट्स वाली साइड में आप कह सकते हो बीस बढ़ा दो और लेडीज़ वाली साइड में कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ था तो हमने ज़ीरो लिख दिया, तो ये बढ़ गए बीस। अब बताओ महिलाओं की संख्या कितनी होगी? ओके जी, अब देखते हैं, सॉल्व करते हैं। इसकी मल्टीप्लाई इससे और इसकी मल्टीप्लाई इससे, और जो भी डिफरेंस आएगा वो नीचे लिख देंगे। तो बीस दूनी क्या हो जाएगा ये चालीस, तीन की तीन से मल्टीप्लाई तो तीन गुना तीन ये हो गया नौ, दो गुना दो हो गया चार, नौ में से चार गया यानी कि पाँच, पाँच की वैल्यू कितने के बराबर है? चालीस के, पाँच बराबर चालीस के, एक बराबर है आठ के। ठीक है, अब इसने पूछा है लेडीज़ों की संख्या, यानी कि तीन की वैल्यू क्या है, तीन की वैल्यू क्या है, तीन अट्ठे चौबीस। ये हमारा आंसर। क्या ये बात समझ में आती है? कोई डाउट तो नहीं, कोई दुविधा तो नहीं? चल सकते हैं आगे, पक्का समझ में आ रहे हैं भाई, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये। चलो अगला सवाल है, बहुत ही आसान सा ही है, बस आप देखते जाना, तमीज़ से करते जाना। बॉयज़ और गर्ल्स की रेशो इन्होंने क्या दे रखी है, पाँच रेशो तीन। पचास लड़के स्कूल छोड़ देते हैं, ओ माय गॉड, पचास लड़के स्कूल से भाग गए और पचास लड़कियों लड़कियों ने दाखिला ले लिया, तो क्या हुआ, अनुपात नौ और सात हो गया। पहले ये रेशो थी, अब ये हो चुकी है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि लड़कों ने भाई पढ़ाई त्याग दी और लड़कियों ने भाई उनकी जगह ले ली। ठीक है, ऐसा कहा गया। अब बताओ लड़के कितने थे, सोल्व करते हैं, यही तरीका पहले वाला। अगर मान लीजिए एक माइनस है एक प्लस है, तो हमें इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करके जोड़ना होता है, यानी कि नौ पंजे पैंतालीस साढ़े चार सौ और सात गुना ये पचास यानी कि साढ़े तीन सौ, कुल मिला के कितनी वैल्यू आ गई आठ सौ। ऐसे ही हमने इसको सिंप्लीफाई किया तो ये हो जाएगा सात पंजे पैंतीस और नौ तिया सत्ताईस, तो घटाएंगे तो क्या आ जाएगा आठ, आठ कितने के बराबर है आठ सौ, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी सौ। तो हमें तो बॉयज़ पता लगाने थे, तो पाँच की वैल्यू क्या हो जाएगी तो आप कहेंगे 500, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है भाई, क्लियर है, सबको समझ में आ रहा है, वेरी गुड। और समझ में आ रहा है तो भाई ज़रूरी से लाइक शेयर कर दो। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखो भाई ज़रा, सत्रह नंबर पे आ चुके हैं हम। क्या कहा गया, तीन कक्षाओं में छात्रों का जो अनुपात है वो है दो, तीन और पाँच, ये इनकी रेशो है। बीस बच्चे और आ जाते हैं, अगर बीस बच्चे और आ जाते हैं तो ये रेशो आपकी जो हो जाएगी वो हो जाएगी चार, पाँच और सात। क्योंकि हर क्लास में क्या हुआ था, बीस बीस बच्चों ने एंट्री ली है, यानी कि प्लस ट्वेंटी आप तीनों में कर दोगे। तो आपने पता लगाना है शुरुआत में कितने बच्चे मौजूद थे। अब यहाँ पे क्या करेंगे भाई, अगर आपके पास तीन रेशो आ जाए तो फिर आपने क्या करना है, तो आपने कुछ ऐसी दिक्कत की बात नहीं, आप इस वाली रेशो को आप अवॉइड करो, किसी भी एक रेशो को आप अवॉइड कर दो, मतलब कंसीडर मत करो। इन दो वैल्यूज़ का ही मैं यूज़ करूँगा, इन्हीं से आपका आंसर आ जाएगा। तो मैं इनमें वो रूल अप्लाई करता हूँ, तो कितना गैप आएगा, ये हो गया बीस गुणा चार अस्सी और बीस गुणा पाँच सौ, डिफरेंस कितने का आया, ट्वेंटी का। ऐसे हमने इसको सिंप्लीफाई किया, पाँच गुणा दो दस, चार गुणा तीन बारह, कितना गैप आया, तो आप कह सकते हैं दो का। दो कितने के बराबर है, बीस के, दो बराबर है बीस के, तो एक बराबर है कितने के, दस के, एक बराबर है दस के। अब आपसे क्या कहा गया, कितने स्टूडेंट टोटल थे, भाई टोटल के टाइम पे तो आपने सभी को काउंट करना पड़ेगा, पाँच तीन आठ दो दस, तो दस की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो दस की वैल्यू आप कह सकते हैं हंड्रेड के बराबर हो जाएगी, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हाँ जी, इतनी बात समझ में आती है, बस चलते जाओ अगले सवाल पे। Similar question, exactly similar question, क्या मैं ये सवाल भी आपको होमवर्क में दूं? ये भी आपके लिए होमवर्क रहेगा। आप मुझे इन सभी के आंसर, दो क्वेश्चन मैं होमवर्क में दे चुका हूँ आपको, ये मुझे आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और भाई बिल्कुल ईमानदारी के साथ, कोई भाई गड़बड़ी नहीं करनी आपने, कोई चीटिंग नहीं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्या कहा गया, कॉलेज का यूनियन, ओके, विद्यार्थियों की संख्या है टोटल अड़तालीस, लड़के और लड़कियों का अनुपात, पहले लड़के हैं बाद में लड़कियां हैं, उनकी रेशो है पाँच रेशो तीन। कितनी लड़कियां और जोड़ी जाएं ताकि लड़के और लड़कियों का अनुपात छः पाँच हो जाए। स्टार्टिंग में क्या कहा गया, बॉयज़ और गर्ल्स की रेशो कितनी है, तो ये है भाई पाँच रेशो तीन, और टोटल बच्चे थे ये फोर्टी एट। बाद में कुछ लड़कियां और आती हैं जिसकी वजह से रेशो क्या हो जाती है आपकी छः पाँच। अब कितनी लड़कियां आई हैं ये नहीं पता, ये आपने पता लगाना है। तो हमने क्या किया, अगर यहाँ पे आप देखते हैं तो फोर्टी एट को मैंने कन्वर्ट किया 48 को अगर मैं फाइव रेशो थ्री में कन्वर्ट करता हूँ तो वैल्यू कितनी कितनी आती है वो देखते हैं। तो कन्वर्ट कैसे करेंगे, पाँच और तीन की रेशो में डिवाइड करने के लिए इसको मैंने आठ से डिवाइड किया, छः पे गया, छः से इसकी मल्टीप्लाई की तो ये तीस और ये हो जाएंगे अठारह। अब यहाँ पे एक बात आप नोटिस करें कि बॉयज़ तो भाई आए नहीं है, सिर्फ लड़कियाँ आई हैं, यानी कि बॉयज़ तो यहाँ भी तीस ही रहे होंगे, यानी कि छः की वैल्यू आप कह सकते हैं तीस के बराबर है, छः की वैल्यू तीस है तो एक की वैल्यू क्या हो जाएगी पाँच, तो इस पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी पच्चीस। पहले अठारह लड़कियां थी, अब पच्चीस है, तो इसका मतलब है भाई कितनी लड़कियां और ऐड की गई थी, यानी कि सात। ये आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आती है। चलो एक सवाल और है, देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, एग्जाम पॉइंट से काफ़ी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रहता है ये सवाल। चलिए तुम भाई पहले इसे तरीके से समझते हैं, फिर इसे शॉर्ट वे में भी देखते हैं कैसे कर सकते हैं। तो भाई परीक्षा में पास और फेल का अनुपात दिया गया आपको, यानी कि क्लास में पास और फेल इनकी रेशो बताई गई आपको पच्चीस और चार, ये हमने लिख लिया। पांच बच्चे और आ जाते हैं, मतलब टोटल में अगर पांच का इजाफा हो जाए और फेल छात्र दो कम हो जाते हैं, यानी कि फेल वालों की संख्या दो कम हो जाए, तो आप क्या होगा, पास और फेल की जो रेशो है वो बाईस और तीन हो जाएगी, यानी कि नई रेशो जो है वो क्या है बाईस रेशो तीन। कब हुआ ऐसा, अगर आपने टोटल में कितने बच्चे इंक्रीज कर दिए पाँच, और फेल वाले कितने बच्चे कम कर दिए आपने दो, तब जाके आप ऐसा कह सकते हैं। तो परीक्षा में कितने बच्चे अपीयर हुए थे ये आपने पता लगाना है। तो हमने क्या करा भाई, देखिए इसका जो इम्पैक्ट जाएगा वो कहाँ पे जाएगा, टोटल बच्चों पे जाएगा, और इसका इम्पैक्ट कहाँ जाएगा, फेल वालों में। तो मेरे पास तो पास और फेल की सीरीज़ है, तो मैंने यहाँ से एक रेशो निकाली टोटल और फेल वाली। टोटल की वैल्यू अगर मैं इसके माध्यम से निकालता हूँ तो पच्चीस और चार क्या हो जाएगा उनतीस, यानी कि उनतीस बच्चे अटैम्प्ट कर रहे थे, उसमें से चार बच्चे फेल थे। सेकेंड टाइम की अगर मैं बात करूँ तो बाईस और तीन पच्चीस बच्चे टोटल थे और तीन इसमें फेल थे। ये हमने रेशो निकाली है किसकी, टोटल और फेल की। अब टोटल में क्या हुआ था, पांच बच्चे आ जाते हैं और फेल वाली साइड में दो बच्चे कम हो जाते हैं, यही कहा गया। तो उसने कहा टोटल कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था, कुल मिला के आपने इस ट्वेंटी नाइन की वैल्यू पता लगानी है। आपको पता है अगर ट्वेंटी नाइन की वैल्यू पता लगानी है, यानी कि जो आंसर होगा वो आपका ट्वेंटी नाइन का मल्टीपल होगा, ट्वेंटी नाइन के पहाड़े में आएगा। तो वैसे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक सौ पैंतालीस ऐसा नंबर है जो ट्वेंटी नाइन के टेबल का है, और भाई यही आपका आंसर भी है। हालांकि आप इसे सोल्व करना चाहें तो करते हैं सोल्व, ताकि आप इसे तरीके से भी समझ लो।
बाई चांस दो मल्टीपल आ जाए तो फिर क्या करेंगे, तो उस केस में आपने ये पता होना चाहिए। तो अब यहाँ पे एक प्लस है एक माइनस है, यानी कि नंबर तो ऐड होने हैं। पच्चीस गुना दो ये आपका हो गया पचास, प्लस तीन गुना पाँच ये आपका हो गया पंद्रह, ऐड करा ये आपका आ गया सिक्सटी फाइव, ये हमने लिखा सिक्सटी फाइव। फिर इसकी बात करें तो भाई उनतीस गुना तीन ये आपका एटी सेवन, पच्चीस गुना चार सौ, डिफरेंस कितने का आ गया भाई आपका तेरह का। तेरह की वैल्यू कितने के बराबर है, पैंसठ के। तेरह की वैल्यू है पैंसठ के बराबर, एक की वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगी, पाँच के। बस आपने ट्वेंटी नाइन की वैल्यू पता लगानी थी, यानी कि twenty nine multiply five, again आप कह सकते हैं वन फोर्टी फाइव। आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो भाई ये काम आपने इसमें करना था। उम्मीद है ये सवाल समझ में आ गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और कई बार रिपीट भी हुआ है। बस ये कह लो कि स्टेटमेंट चेंज हो जाती है बस, लेकिन क्या है कि भाई जो वैल्यूज़ हैं वो चेंज होगी, स्टेटमेंट चेंज होगी, लेकिन मेथड यही रहा था। ठीक है, और भी क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर में आप देखेंगे तो इस टाइप के सवाल आपको डेफिनेटली और मिलेंगे, एग्जैक्टली सेम मिलेंगे। ठीक, तो बच्चों आज की क्लास में इतना ही था। ठीक है, तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और भाई वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दिया करो, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करो ताकि आपको भाई हर नोटिफिकेशन का अपडेट मिलता रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.